autism awareness series में आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे। अभी ये साल ख़त्म होने जा रहा है, दसवां महीना चल रहा, अब लगातार फेस्टिवल्स हैं। फेस्टिवल में सभी लोग बिजी रहेंगे, धीरे धीरे समय एक दो महीना कैसे निकलेगा। अभी दशहरा का समय है, फिर दिवाली है, छठ है, उसके बाद से जो कार्तिक पूर्णिमा का स्नान का समय आता है, तो ये समय धीरे धीरे निकल जाएगा। अभी से मैक्सिमम लोग, आप लोग बच्चों के लिए स्कूलिंग का प्लान कर चुके होंगे कि जैसे ये फेस्टिवल्स बीतते हैं तो स्कूलिंग का प्लान करेंगे, कहीं स्कूल में बच्चे को डालेंगे, ठीक है। मैक्सिमम पेड जो चैनल्स होते हैं, जो कि पेड एडवर्टीजमेंट्स होते हैं, जो यूट्यूब पे बहुत तरह के चैनल्स हैं, वो अलग-अलग स्कूल से कुछ पैसे लेके और गुमराह करने के लिए कि आप इस स्पेशल स्कूल में बच्चे को डाल दें, यहाँ डाल दें, बहुत बढ़िया सुविधा है, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, वो भी माइंड प्रिपेयर कर चुके हैं कि अब हमको उस हिसाब से जाना है, उस हिसाब से बरगलाने वाली चीज़ें बतानी है वीडियो में। और आप चूँकि उनको फॉलो करते हैं कि वो आपको वीडियो बना के देते हैं कि ऐसे करो तो घर पे ही आपका बच्चा ठीक हो जाएगा, तो इसलिए आप इन्फ्लुएंस्ड हैं एक तरह से। जैसे एक है वीडियो कहीं से देखा हमने, कहीं का तो है वो, उन लोग कहता है कि करेले को पैर से आप मसलिए और डेढ़ दो घंटे तक, आधे घंटे तक, चालीस मिनट, पता नहीं कितने देर तक पैर से रगड़िए, धीरे धीरे आप कुछ देर बाद फील करेंगे, बीस पच्चीस मिनट बाद आपके जीभ पे करेले का टेस्ट आ जाएगा। अब इसमें कौन सा फिजिक्स का लॉ काम कर रहा, कौन सा केमिस्ट्री का लॉ काम कर रहा, साइंस का कौन सा लॉ काम कर रहा, हमको ये तो नहीं पता, लेकिन बेवकूफ़ी वाली बात इसमें पूरी तरह से काम कर रही है। और जब आपको नॉलेज नहीं होगा तो आप मानेंगे ही कि हाँ, पैर से करेला रगड़ने से आपके जीभ पे उसका टेस्ट आएगा। उसी तरह से जब आप को पता नहीं होगा तो आप जिसका वीडियो देखेंगे लगेगा कि ये कह रहा है तो सही ही होगा, क्योंकि इतने दिनों से तो इसके वीडियो को देख के हम बच्चे पे अप्लाई कर रहे हैं, तो कह रहा है तो चलो ये भी बात मान लेते हैं, कन्फ्यूज है। जब कहा जाता है कि आपको कुछ भी पता नहीं होगा और कुछ जानने की इच्छा नहीं होगी तो जो जो कहेगा वही बात आप मान लेंगे। कोई कह देता है कि बच्चा हाइपर है तो ट्रैम्पोलिन पे कुदाओ, जिम बॉल पे कुदाओ, आप कुदाना शुरू कर देते हैं, बच्चे की प्रॉब्लम बढ़ जाती है।
कोई कह दिया कि आपका बच्चा अगर ऑटिस्टिक है तो उसको स्पेशल school में डालो। अब आज के वीडियो में यही सारी बातें हम डिटेल में चर्चा करें। जैसे वो बता रहे थे कि वो कोई हैं ऋषि मुनि महात्मा, वो बताते हैं कि पैर से करेला, पैर से ये करो मसलो और नीम का पत्ता और उसका फल मसलो तो जीभ पे आ जाता है। इस हिसाब से तो अगर कीचड़ में चलेंगे हम पैर से तो जीभ पे कीचड़ आ जाना चाहिए। गोबर में पैर रख के जो लोग गोबर पाथने का ये करते हैं तो जीभ पे आ जाना चाहिए टेस्ट। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है ना कि आपको एक तरह से हेलुसिनेट करना समझिए, या फिर एक सम्मोहन वाला जो ये होता है कि सम्मोहन वाली चीज़ें वो की जा रही हैं और आप वैसा मानना शुरू कर देते हैं। आप सोचते हैं उसी हिसाब से, अब जैसे जैसे वो कह रहा है आप मानना शुरू कर देते हैं। तो फिर जो हिप्नोसिस बोलते हैं, सम्मोहन बोलते हैं, वही तरह, उसी तरह की चीज़ें हैं। लेकिन समझना होगा कि मूल बात क्या है। तो चलिए हम डिटेल में बताते हैं कि आपके बच्चे को कौन से school में भेजना चाहिए। स्पेशल school सही रहेगा या फिर आपके लिए वो नॉर्मल जो प्ले स्कूल्स हैं वो सही रहेंगे, या फिर घर पे ही बच्चे को मैनेज करना चाहिए। इस पे डिटेल में चर्चा करते हैं। सबसे पहली बात हमने की special school versus normal school versus home schooling कह सकते हैं। तो ये तीनों में हम लोग कंपैरिजन करेंगे और तीनों की तुलना कंपैरिजन करके देखेंगे कि क्या कैसे होना चाहिए। सबसे पहली बात कि स्पेशल school, स्पेशल school क्या होता है? स्पेशल kids के लिए होता है, सबको पता है। स्पेशल school में बच्चे कैसे होते हैं इस बात पे ध्यान देने की ज़रूरत है। किन बच्चों को स्पेशल school में जाने की ज़रूरत है? जो नॉर्मल पैटर्न पे नहीं सीख सकते हैं चीज़ों को, और पूरी तरह से देख लिया गया कि अब ये इनका इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है तो चीज़ें नहीं सीख सकते, ये इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते, उस तरह के बच्चों को वहाँ डाला जाता है। वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए थोड़ी बहुत चीज़ें सीखेंगे, पढ़ाई के पर्पज़ से नहीं, थोड़ा बहुत बेसिक जो नीड है पढ़ने के लिए, जो समझने के लिए, उतने के लिए। बाकी वो लाइफ को इंडिपेंडेंटली, मतलब कि किसी पे डिपेंडेंट ना रह के कुछ अपना अर्निंग कर सकें, आजीविका के साधन के लिए कुछ वोकेशनल ट्रेनिंग्स उनको दी जाती हैं। स्पेशल school बेसिकली उन बच्चों के लिए होता है। जैसा मैंने बताया कि intellectual disability, global developmental delay के केस में इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी मिलेगी, डाउन सिंड्रोम या फिर रेट सिंड्रोम, विलियम सिंड्रोम, ये सारी चीज़ें जेनेटिक डिफिकल्टी जो है, जेनेटिक जेनेटिक जो डिसऑर्डर्स हैं, उनमें उन बच्चों में इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी मिलेगी।
जो मल्टीपल टाइम्स जिन बच्चों में सीजर्स के सिम्टम्स हैं, फ्रीक्वेंट सीजर्स आते हैं, थोड़ा सा वो ग्रो करते हैं फिर से बैक हो जाते हैं, उनमें भी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी होती है, उन बच्चों के लिए होता है। ये स्पेशली मतलब कि इन बच्चों के लिए होता है कि जो क्लियरली दिख जाए कि अब ये आगे कुछ भी इनमें डेवलप नहीं होने वाला है, सारी चीज़ें वहाँ ख़त्म हैं, तो बस उनको स्पेशल school में भेजा गया और वहाँ से उनको प्रॉपर ट्रेनिंग वगैरह दी जाती है। किसी को कुछ रैपर बनाने का दे दिया जाएगा, किसी को वो ठोंगा वगैरह बनाने का कागज़ का जो ये होता है लिफाफा वगैरह बनाने का दे दिया जाएगा, कोई कढ़ाई बुनाई का काम सीख रहा है, उन चीज़ों में वो वो पूरी तरह से एक्सपर्ट हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि बाहर की ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन से उनको कोई मतलब है नहीं, वो ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड है नहीं, वो समाज से तो उपेक्षित हैं, तो फिर उनको एक तरह का टैग मिल गया कि इनको अब ये ठीक नहीं किया जा सकता, और बहुत मैक्सिमम लोग तो पागल ही कहते हैं। उस तरह के बच्चों के लिए स्पेशल school बिल्कुल सही जगह है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। उनको इंडिपेंडेंट बनाना छोटी बात नहीं है। उनके साथ रह के हमने सैकड़ों बच्चों को ऐसा देखा है, उनके साथ रह के ज़िंदगी का जो आपके लाइफ का एस्पेक्ट जो आपको दिखेगा ना, वो ऐसे नॉर्मली जो इनको आपको टैग मिला हुआ है उनके बीच में रह के वो एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। लेकिन समस्या ये है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है, तो फिर हमको वहाँ भेजना होगा। अब आते हैं आपके बच्चे की तरफ। मैक्सिमम लोग जो हमारे साथ जुड़ते हैं, जो हमारा वीडियो देखते हैं, जिस तरह के सवाल आते हैं, जिस तरह के वो सारी चीज़ें पूछते हैं, उनके बच्चों में अगर आपका बच्चा जैसे कि सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर है, एडीएचडी है, autism है माइल्ड मॉडरेट टाइप में, इस तरह के बच्चों को स्पेशल school में अगर आप भेजते हैं तो वहाँ से आप इम्प्रूवमेंट नहीं लेके आएंगे, वहाँ से और रेग्रेशन लेके आएंगे, बच्चे की प्रॉब्लम और बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी। क्योंकि वहाँ जो बच्चे हैं वो उनका फिक्स हो गया कि अब ये इम्प्रूव नहीं करने जा रहा है, तो वो अपने आप में क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे उनका कोई ठिकाना नहीं, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। उनको प्रॉपर गाइड करने के लिए स्पेशल एजुकेटर होते हैं, उसके सारे थेरेपिस्ट होते हैं, वहाँ काउंसलर होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं, साइकेट्रिस्ट की भी मदद ली जाती है। उन बच्चों के बीच में अगर आपका बच्चा है कि चीज़ें समझ रहा है, वो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हैं जो कि जिससे वो थोड़ा बैक चल रहा है, सोशियो इमोशनल स्किल्स नहीं है, सोशल कम्युनिकेशन डिसऑर्डर है, थोड़ी लर्निंग की डिफ़िकल्टी है, ये सारी चीज़ें हैं, तो सिर्फ इतनी सी बात के लिए किसी यूट्यूब के पेड वीडियो के लिए और उनको कमीशन मिले school से, उस चक्कर में अपने बच्चे को ले जाकर नहीं फंसा देना है। ये बात जितनी जल्दी समझ में आ जाए उतना अच्छा है। और हम हर साल इसी टाइम पर, मतलब डेढ़ दो साल से हम लगभग इस टाइम पे एक वीडियो इस पे बनाते हैं, अलर्ट कर देते हैं, बाकी आप जाने आपका काम जाने, अलर्ट करना मेरा काम है। ये जो लोग वीडियो बना बना के आपको कहता है कि हमारा बच्चा भी इस school में जा रहा था और अभी देखिए पूरी तरह से ठीक हो गया, वो सारे लोग वो हैं गुरु घंटाल लोग। ये क्या किया है लोग कि पहले बच्चे को दो साल, ढाई साल, तीन साल जो भी जितने दिन भी नीड थी बच्चे की थेरेपी कराई इन लोगों ने। उसके बाद इन लोगों ने उस पैटर्न को देखा, समझा, जाते जाते बहुत कुछ आप भी सीख जाते हैं। school में अगर एक क्लास में सौ बच्चे हैं, दस टॉप कैटेगरी में होते हैं, बैक बेंचर्स भी school जाते जाते भी बहुत सारी चीज़ें सीख जाते हैं, उसी तरह के बैक बेंचर्स ये सीख लेते हैं। अब इनको लगता है कि इतने दिन हम इसमें गए हैं तो हम भी इसको एक कमाई का जरिया बना सकते हैं, और उसके माध्यम से वो सारी चीज़ें ये कर रहे हैं। और वहाँ से अब इनको school जैसे सब्सक्राइबर का बेस होगा, दस बीस हज़ार सब्सक्राइबर है, उतने लोग को इन्फ्लुएंस तो कर सकता है, सौ डेढ़ सौ लोग भी उसमें से तो जाएगा ही school में, और वहाँ से परसेंटेज फिक्स है, उनका school का प्रचार करने के लिए कुछ इनको पैसा मिलेगा। आता है बहुत तरह की चीज़ें का ऑफर कि आप ये ये चॉइस ये आप बेचिए, ये आप अपने पेशेंट्स लोग को सजेस्ट कीजिए, इसको खाने से क्या होगा कि बच्चा डेवलप होगा। कहीं कुछ नहीं होने जाने को है, सारी बातें बेमानी हैं, बेवकूफ़ी वाली बातें हैं, उनसे कहीं कुछ नहीं। कोई कैमल का दूध मंगा ले रहा, कोई कह रहा कि इसमें ये न्यूट्रिशन है वो न्यूट्रिशन है, कहीं कुछ नहीं होने को, उन सब चीज़ों से कुछ नहीं होने को। हम उन नाम नहीं लेंगे उन सारी चीज़ों का, हमको मतलब नहीं है उन बातों से। बस हम क्लियरली जब बताते हैं और हम अपने बात पे स्ट्रिक्ट हैं, जब हमने कहा कि हम किसी भी तरह के फेक प्रमोशंस नहीं करेंगे, गलत चीज़ें किसी को नहीं सिखाएंगे, तो आज भी उसी ये पे हैं, आज से दस साल बाद भी हम वहीं पे रहेंगे, कभी भी गलत चीज़ों को प्रमोट नहीं करेंगे। तो बस इतना देखिए, हम आपके समझाने के लिए आते हैं। मेरे वीडियो में ज़्यादातर बातें समझाने वाली होती हैं, पेरेंट्स के अवेयरनेस वाली, ज़्यादा लच्छेदार बातें होती नहीं कि आप उसमें आके फंस जाएं। तो हो सकता है कि बोरिंग भी बहुत सारे लोगों को लगता है, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर इतने हज़ार लोगों में दस बीस लोग भी समझ गए तो अच्छी बात। इन सारी बातों को समझिए। तो आप अपने बच्चे को प्रॉपर डायग्नोसिस कराइए, असेसमेंट कराइए, एनालाइज कीजिए कि क्या ये स्पेशल school जाने के लायक है क्या, मतलब कि क्या ये अब पूरी तरह से ठीक नहीं हो सकता क्या, या ये ठीक ही नहीं हो सकता क्या, तब स्पेशल school भेज दीजिए। नहीं तो सिर्फ वीडियो देख के इन्फ्लुएंस में आके कि उसने कहा है तो सही ही होगा, स्पेशल school नहीं भेजना। अब हम आते हैं नॉर्मल स्कूल्स की बात कर रहे थे, और एक होता है इंक्लूसिव school. इंक्लूसिव school क्या होता है, वो भी स्पेशल school की तरह ही होता है, लेकिन उसमें क्या होता है कि बच्चों को सारे इन बच्चों के साथ रखा जाएगा जो नॉर्मली प्ले school में होते हैं, उनके साथ रखा जाएगा। कुछ कुछ चीज़ें, कुछ कुछ एक्टिविटीज उनकी अलग से उनके लिए स्पेशल एजुकेटर की हेल्प से की जाएंगी। तो ये काफ़ी हद तक सही अप्रोच है। और जितने भी आपके यूरोपियन कंट्रीज हैं वो स्पेशल school सिर्फ नहीं ये करते हैं, वो इंक्लूसिव school रखे हैं और उसमें बच्चे जा रहे हैं। जो इस तरह के बच्चों को जो प्रॉब्लम है उनको एक टाइम पीरियड के लिए वो इंक्लूसिव school में रखते हैं कि उनको सारी चीज़ें उनको देखी जाएं, उनका असेसमेंट किया जाए, दो महीने, तीन महीने, चार महीने का टारगेट लिया जाता है। उसमें स्पेशल एजुकेटर, शैडो टीचर जो होते हैं, इसके अलावा चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उनकी हेल्प से उसको इम्प्रूव करने की कोशिश की जाती है। उसका परफॉर्मेंस देखा जाता है कि सही है तो फिर वहाँ से निकाल के उसको मेन स्ट्रीम में डाला जाता है। हमारे यहाँ की तरह नहीं कि कमीशन के चक्कर में किसी को भी कहीं फेंक दिया। तो वो इंक्लूसिव school होता है। नॉर्मल प्ले school तो जो होते हैं होते ही हैं। नॉर्मल प्ले स्कूल्स की प्रॉब्लम ये है कि आप जब जाएंगे तो कहेगा कि नहीं नहीं, दुनिया के ऊपर सबसे साधु संत तो हम हैं, आपकी हर फीलिंग को हम समझते हैं, हर प्रॉब्लम को समझते हैं, आप जब तक पेमेंट नहीं किए हैं तब तक। पेमेंट करने के बाद, एडमिशन फ़ी देने के बाद, तीस पैंतीस हज़ार एक साल का फ़ी देने के बाद आपकी कोई भी प्रॉब्लम हम नहीं समझना चाहते। ये मैक्सिमम स्कूल्स की प्रॉब्लम है। और जितना पैसा आप लोग प्ले school के एडमिशन के लिए देते हैं उतने में हम लोग मैट्रिक पास कर गए थे। गवर्नमेंट का school था, सेमी गवर्नमेंट था, मिशनरी से पढ़े, सेमी गवर्नमेंट था। मिडिल school मतलब कि गवर्नमेंट की तरफ से ये था, हाई school हमारा मिशनरी था। और जितना पैसा आप एक साल के एडमिशन फ़ी में देते हैं उतने में हम लोग मैट्रिक तक पढ़े। और आजकल के जितने भी ये बड़े बड़े स्कूल्स के प्रोडक्ट जो निकल रहे हैं, जिनको 56 पता है और छप्पन नहीं पता, पचपन नहीं पता, 55 पता है, उनासी नवासी ये सब में फ़र्क नहीं पता है, वो बच्चे और वो प्रोडक्ट्स हमारे सामने कुछ भी नहीं है। तो हमको देखना है कि हमको अपने बच्चे के लिए सही क्या है। ट्रेंड के पीछे भागना, नकलची बंदर बनना सही बात तो है नहीं। हमारे बच्चे की नीड क्या है उसके अकॉर्डिंग हम काम करेंगे। तो हम सजेस्ट करते हैं कि आपके आसपास में आंगनबाड़ी केंद्र हो तो वहाँ भेजें, वहाँ के जो शिक्षिका हैं, सहायिका हैं, उनसे कहें कि थोड़ा इसको बच्चे के साथ इंटरेक्ट करें, बच्चे के साथ इंटरेक्ट कराएं, फन एंड प्ले वे में इसको रखें, ये भागेगा फिर लेके आएँ। उनको सौ पचास रुपया, पाँच सौ रुपया महीने का आप एक्स्ट्रा अलग से दे दें, उनको मिल रहा है फिर भी आप दे दें। वो आपके आसपास के गांव के ही होते हैं, अगल बगल टोला मोहल्ला के होते हैं, उन लोगों को ये करें। नहीं है गवर्नमेंट का school तो हर जगह है, तो गवर्नमेंट के school में जाके देखें, बात करें। और आप क्या करते हैं, आपको लगता है कि आप, आप to be H K flat लेके एक अपार्टमेंट में रह रहे हैं और एक दस बारह लाख की कार से चल रहे हैं, तो आपका बच्चा उन गरीब बच्चों के साथ में नहीं जाना चाहिए। मैक्सिमम लोग की तो प्रॉब्लम यही है, क्योंकि सरकारी school में तो यही माइंडसेट है कि गवर्नमेंट school का जो है वो गरीब के बच्चे पढ़ते हैं, हमारे तो प्राइवेट में पढ़ेंगे। नौकरी हमको सरकारी चाहिए, school हमको प्राइवेट चाहिए, सुविधाएं सारी प्राइवेट चाहिए। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो समझ में ये आएगा कि आपके बच्चे की प्रॉब्लम ही इसलिए है, आपका माइंडसेट वैसा।
आप किसी के साथ नहीं जाने देते हैं, मैला कुचैला कपड़ा कोई पहना, फटा पुराना कपड़ा पहना, उसकी जितनी सामर्थ्य है उसके हिसाब से पहना, आपका बच्चा उनके साथ नहीं जा रहा, कहाँ से सोशियो इमोशनल स्किल्स कहाँ से आएंगे? तो इन बातों को भी समझिए। और सरकारी school हैं, अभी कौन सा डिग्री कॉलेज में उसको जाना है, कौन सा डिग्री उसको लेके आना है, कौन सा उसको कोडिंग पढ़ना है, कौन सा उसको रॉकेट साइंस पढ़ना है, कौन सा उसको सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, ये सारी चीज़ें जब करनी नहीं है, बेसिक बेसिक हमारा क्या ये है मोटिव कि बच्चे को सोशल इंटरेक्शन उसका इम्प्रूव कराएं, सोशियो इमोशनल स्किल्स डेवलप करें, हम इसके लिए भेजना चाहते हैं। सरकारी school में खर्चा भी नहीं है और वहाँ पे क्या है कि सारे बच्चे एक दूसरे के साथ खेलने, एक दूसरे के साथ भागते दौड़ते रहते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, ओवरऑल डेवलपमेंट वहाँ से होता है, ठीक है। प्राइवेट स्कूल्स में जहाँ आप लेके जाते हैं, जैसे ही किसी कोई पेरेंट ने देखा कि इस बच्चे को थोड़ी प्रॉब्लम है, वो क्या करेगा, अपने बच्चे से अलग करने के लिए कहेगा। स्कूल्स की मजबूरी है, वो दस लोग को और भड़का देगा, लोग वो दस ग्यारह भाग ना जाए, उसके लिए school वाला आपसे पैसा ले लिया, तब तो बड़े बड़े वादे किए थे नेता मंत्री लोग की तरह, उसके बाद कहेगा नहीं आपके बच्चे को प्रॉब्लम, प्रॉब्लम आपने पहले भी बताई थी कि हमारे बच्चे को प्रॉब्लम है, बोला कि हम देख लेंगे, लेकिन फिर उसके बाद उसका वही मजबूरी में आप क्या करेंगे, आपको school छोड़ना पड़ जाएगा, आप होपलेस हो गए, आप वहाँ पर रिएक्ट नहीं कर सकते, कुछ कह नहीं सकते, आपको छोड़ना पड़ जाएगा। सैकड़ों कंप्लेंट ऐसे हमारे पास आए। उसके बाद हमने अपना ही school शुरू किया। हम अपना ट्रैक छोड़ना नहीं चाह रहे थे, लेकिन हमने अपना प्ले school शुरू किया। उसमें सारों ये जो जितने भी बच्चे नॉर्मल जो बच्चे आ रहे हैं बिल्कुल आने चाहिए, उनके साथ इन बच्चों को भी रखा जा रहा है। और ये जब इनका स्कूलिंग ख़त्म हो जाता है, जो बच्चे अपना चले जाते हैं, उसके बाद इनका एक डेढ़ घंटे का अलग से स्पेशल एजुकेशन का क्लास पेरेंट्स को रख के। तो ये होता है नॉर्मल स्कूलिंग का पैटर्न, इंक्लूसिव school का पैटर्न स्पेशल school से डिफरेंट है और बेहतरीन है। अब एक बात और कर रहे थे हम, होम स्कूलिंग की बात की। होम स्कूलिंग में कहीं से ऑनलाइन कोई ये करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे होम स्कूलिंग के फ्रॉड्स आ चुके हैं। आपको कहेंगे कि होम स्कूलिंग के लिए आपको यही टारगेट देंगे, वो टारगेट नहीं है। होम स्कूलिंग के लिए सबसे बेहतर तरीका ये है किसी फ्रेंचाइजी को नहीं पकड़ना, किसी एक होम ट्यूटर, फीमेल ट्यूटर को पकड़ना, बीस बाईस साल की कोई भी लड़की लेके आना जो कि मैट्रिक इंटर कर रही हो, अपना मतलब इंटर ग्रेजुएशन कर ली हो, आगे की पढ़ाई जारी रखनी है उसको, उसके लिए उसको कुछ खर्च चाहिए है। अठारह बीस साल के एज में जनरली आदमी सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहता है। इस तरह की लड़की अगर आपके आसपास में कहीं मिले, ऑनलाइन भी बहुत सारे ऐसे मिल जाते हैं कि कोचिंग के लिए आपको चाहिए लड़का, होम ट्यूशन के लिए चाहिए लड़की, ऐसा करके तो आप वहाँ से बुलाएं।
और जहाँ पे आप बच्चे की थेरेपी के लिए लेके जाते हैं, या फिर अगर हमारे साथ जितने लोग ऑनलाइन सेशंस में जुड़े हैं, हमारे यहाँ स्पेशल एजुकेटर भी हैं, सप्ताह में एक सेशन उनका आपको दे दिया जाएगा और वो एक सप्ताह का सारा प्रोटोकॉल आपको देंगे कि आपको ये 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 टारगेट कंप्लीट करना है। और वो कंप्लीट करने के बाद ही उनका नेक्स्ट सेशन होगा, जब आप सारा कुछ होमवर्क दिखा देंगे कि हाँ इसने कंप्लीट किया, तब उसको डेवलप करने का, उस फीमेल ट्यूटर को स्पेशल एजुकेटर के सेशन में ऑनलाइन में रख सकते हैं, कुछ चीज़ें उनको सिखाई जाएंगी और वो फिर बच्चे पे काम कर, क्योंकि आप तो कर नहीं पाएंगे ना, आप माता पिता हैं ना, तो आप मोह माया में पड़ जाएंगे, बच्चा रोने लगेगा, छोड़ देंगे, ये लूप होल वाली चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। बाहर से डेढ़ दो हज़ार रुपया ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार तीन हज़ार, इससे ज़्यादा तो नहीं देना होगा। उस ट्यूटर को रखिए एक डेढ़ घंटे के लिए, उतने में वो बच्चे के लिए स्पेशल एजुकेशन की चीज़ें भी और कुछ पढ़ाने लिखाने का काम करके जाएंगे। सैकड़ों लोगों को हमने ऐसा समझाया, उसके बाद से वो कहीं school नहीं भेज रहे हैं, घर पे ट्यूटर बुला रहे हैं और उसके बाद बच्चों पे काम हो रहा है और बच्चे में एजुकेशन का लेवल काफ़ी बेहतर हो रहा है, अंडरस्टैंडिंग लर्निंग का प्रोसेस काफ़ी इम्प्रूव हो रहा है। तो वो स्पेशल एजुकेशन वाले school में नहीं गए, स्पेशल school में नहीं गए, सॉरी स्पेशल school में नहीं गए, इसलिए वो बच गए। और हमारे पास सैकड़ों ऐसे बच्चे हैं, उनका रिकॉर्ड है, कोई भी, हम तो कहते हैं कि आप लोग आएँ, अगर डेली हमारे पास ऑनलाइन सेशन में सौ सवा सौ लोग हैं, अलग अलग कंट्री से अलग अलग स्टेट से हमारे यहाँ आते रहते हैं लोग बच्चे का एक सप्ताह के लिए असेसमेंट कराने। उस बीच में जब आप आएँ तो आप वो नंबर लें, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, उनके पेरेंट्स से जाके मिले, यहाँ का रेफरेंस देंगे, आपसे वो मिलेंगे, उनके बच्चों को देखें और पूछें कि पहले क्या था अभी क्या था। वो बच्चे काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर गए, मेन स्ट्रीम school में जा रहे हैं, अच्छा परफॉर्म कर रहा है और बिल्कुल नॉर्मल सारी चीज़ें चल रही हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए कहते हैं कि beware, be positive, autism is curable with terms and conditions. Terms and conditions क्या है कि आप कितना उसके लिए काम कर रहे हैं, कितने डेडिकेटेड हैं, कितना सही डायग्नोसिस हुआ, उसके लिए सही प्रोटोकॉल अप्लाई हो रहा नहीं हो रहा, ये सारी चीज़ें, ये टर्म्स कंडीशंस हैं, इनको फुलफिल करेंगे बच्चे में इंप्रूवमेंट होगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया हो, कंफ्यूजन आपका क्लियर हो गया, फ्रॉड के चक्कर में ना पड़े। इन्हीं सब बातों के साथ अब इस टॉपिक को क्लोज करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में। धन्यवाद।